Hey guys, welcome back. आज की सुबह काफ़ी अच्छी और पॉजिटिव वाइब दे रही है क्योंकि बाहर में बारिश भी हो रही है। जैसे कि आप सबको पता है कि मेरा शिफ्टिंग चल रहा था घर का, तो मैं इतना ज़्यादा बिजी थी कि खुद का केयर करना तो बहुत दूर की बात है, ना खाने का ठिकाना ना सोने का। बहुत ज़्यादा हेक्टिक शेड्यूल था। अभी सब कुछ सेटल हो चुका है और आज खुद को मोटिवेट करते हुए अपना self care routine में फॉलो करूँगी। एक अच्छी हेड मसाज से शुरू कर रही हूँ। यहाँ पे मैंने कोकोनट ऑयल पे थोड़ा सा लौंग, कड़ी पत्ता, आंवला, थोड़ा सा सिनेमन स्टिक और थोड़ा सा ऑनियन पाँच मिनट हीट किया है। उसके बाद यहाँ पे मैं rosemary essence and tea tree essence दोनों को मिक्स करूँगी। रोजमेरी एसेंस जब भी आप कोई भी एसेंस मिक्स करो तब भी थोड़ा सा सेक कर लेना है। यहाँ पे मैं दस दस ड्रॉप मैंने ऐड किया है। उसके बाद यहाँ पे ऑलिव ऑयल को मैंने ऐड किया है, सबको मिक्स करके अब अपने हेयर पे मैं चंपी करूँगी। इससे हेयर फॉल नहीं होगा, हेयर में जो ड्राइनेस आ जाता है वो भी बहुत सॉफ्ट कर देगा, क्योंकि इतना सारा गुडनेस है जो हेयर के लिए तो बहुत ज़्यादा अच्छा है। जैसे कि अभी तो मौसम चल रहा है तो अभी हेयर फॉल हम सबको ही थोड़ा बहुत होता है, इचीनेस होता है, डैंड्रफ होता है, तो चंपी से आपको बहुत हेल्प मिलेगा। ये हफ्ते में दो से तीन दिन फॉलो करोगे तो अच्छा रिजल्ट भी मिलेगा। उसके बाद अभी मैं थोड़ा सा मसाज करूँगी, बहुत ज़्यादा रिलैक्स फील होता है जब भी हेड मसाज होता है। और मुझे तो बहुत ज़्यादा एक्चुअली नीड था, इतना ज़्यादा स्ट्रेस था मेरे इन दिनों में, बहुत ज़्यादा टेंशन था, तो आज मैं बहुत फ्री भी लग रहा है, हल्का भी फील हो रहा है। तो आज self care करते हुए भी मुझे बहुत अच्छा लग रहा है। और जब भी मैं ऐसे ही ऑयल मसाज करती हूँ, अपने बैक में भी मसाज करना कभी नहीं भूलती हूँ, क्योंकि बहुत ज़्यादा रिलैक्स और बहुत ज़्यादा अच्छा फील होता है। आप लोग भी ट्राई करना, आप लोगों को भी अच्छा लगेगा। नेक्स्ट फिट केयर, और फिट केयर में ज़्यादा कुछ नहीं, सिंपल से यहाँ पे मैं पेडिक्योर करूँगी। यहाँ पे मैं वार्म वाटर ले रही हूँ। हॉट वाटर अभी मैं यूज़ नहीं कर सकती क्योंकि मेरे पाँव में थोड़ा सा इन्फेक्शन हुआ था, जिसके लिए मैं अभी लोशन यूज़ कर रही हूँ। तो अभी मैं हॉट वाटर थोड़ा सा मैं इग्नोर कर रही हूँ क्योंकि डॉक्टर ने भी बोला था। तो वार्म वाटर में थोड़ा सा मैंने यहाँ पे पिंक सॉल्ट डाला, लेमन डाला, बेकिंग सोडा, अच्छे से शैम्पू डाल के मैंने मिक्स कर लिया है। अच्छे से पाँव को यहाँ पे डिप करना है, पाँच से सात मिनट रखोगे तब भी चलेगा। उसके बाद जो लेमन का जो स्लाइस है उसको अच्छे से थोड़ा सा स्क्रबर करना है ताकि जो भी डेड सेल है, जो भी डर्ट्स है वो अच्छे से रिमूव हो जाए। हफ्ते में एक दिन पेडिक्योर तो हम लोग सब घर पे कर ही सकते हैं, बहुत ज़्यादा सिंपल है। और सैलून तो बिल्कुल भी मत जाना, इतना सारा पैसा देने में कोई फ़ायदा नहीं है। उन्हीं पैसों अपने कोई अच्छा चीज़ खरीद लो या फिर कुछ अच्छा फ्रूट या फिर Skincare कर लो, ज़्यादा बेटर रहेगा।
आप लोगों के लिए अगर बोलोगे तो मैं टोटली एक वीडियो में पूरा फिट केयर कैसे किया जाता है ए टू जेड आप लोगों के साथ SHARE करूंगी। और मेरा फिट का भी क्लीन लग रहा है और मेरा पाँव का हाल देखो कितना ज़्यादा मेरा हेयर ग्रो हो गया है। मेरे वैक्सिंग करने का, सेविंग करने का टाइम ही नहीं था। और अब मैं करूँगी अपना nails को कट, क्योंकि मेरा nails मैं कभी लॉन्ग नहीं रखती हूँ, क्योंकि मेरा पेट्स है, दोनों को टेक केयर करना होता है, खाना खिलाना होता है, तो मैं रखती नहीं हूँ। और अब तो शौक भी नहीं रहा है। और यहाँ पे जितना सारा क्यूटिकल्स है वो भी रिमूव हो जाता है क्योंकि बहुत ज़्यादा सॉफ्ट हो गया है आफ्टर पेडिक्योर। मैं तो वैसे nails ज़्यादा लॉन्ग नहीं रख पाती हूँ मेरा हाथों का, क्योंकि मेरा कैट्स है, डॉग है, दोनों को खाना खिलाना, दवा देना, फिर हाइजीन भी मेंटेन करना होता है। पर जो लोग बड़े-बड़े nails रखते हैं, अगर रखते हो तो अच्छे से ग्रूम रखो, अच्छे से ख्याल रखो ताकि देखने में you know presentable रखे। मैं नहीं कर पाती हूँ कैरी, इसलिए मैं छोटी रखती हूँ और हमेशा कट करके रखती हूँ। और ज़्यादा तो नेल पॉलिश नहीं लगाती हूँ, कभी-कभी शौक से लगा लेती हूँ, पर हमेशा ग्रूम करके रखती हूँ ताकि प्रेजेंटेबल और अच्छा दिखे, neat and clean. Next, healthy diet healthy life. हमारे हेल्थ से ज़्यादा इम्पोर्टेंट कुछ है ही नहीं और ना कभी कुछ होना चाहिए। फर्स्ट प्रायोरिटी हमारे हेल्दी होना चाहिए। अगर हमारा हेल्थ अच्छा नहीं रहेगा तो आगे हम लोग कैसे सर्वाइव करेंगे। हम लोगों के ना एक आदत बहुत ख़राब है, हम लोग मेकअप में पैसा लगा देते हैं, अच्छा एक्सपेंसिव कपड़े में पैसा लगा देते हैं, बर्गर पिज़्ज़ा खाने पे भी पैसा लगा देते हैं, पर जहाँ पे थोड़ा सा एक्सपेंसिव फ्रूट लेना हो, वेजिटेबल होना हो, वहाँ पे तब हम लोग पैसा गिनने लग जाते हैं। जबकि हमारा हेल्थ ही तो सबसे ज़्यादा मैटर करता है। अगर हेल्थ अच्छा नहीं रहेगा, पैसा का सारी चीज़ का क्या करेंगे। मरने के बाद तो कुछ लेके साथ में जाना नहीं है, तो अपने हेल्थ को ही अपने प्रायोरिटी बनाना है और ज़्यादा से ज़्यादा अच्छा अच्छा चीज़ खाना है। और अभी बरसात के टाइम है तो जामुन तो बहुत मार्केट में है। हमेशा आप लोगों को बोलती हूँ कि सीजनेबल फ्रूट ज़रूर अपने डाइट पे इंक्लूड करो। जामुन में विटामिन सी है, एंटीऑक्सीडेंट है, जो आपकी स्किन को बहुत अच्छे से glowing बनाता है, हेल्दी बनाता है, आपके जो मेटाबॉलिज्म है उसको हाई करता है, बहुत स्ट्रांग करता है। कीवी में विटामिन सी है, एंटीऑक्सीडेंट है और कीवी तो आप smoothie बना के भी खा सकते हो। तो सीज़न के जो भी फ्रूट है उसको अपने डाइट पे इंक्लूड करो ताकि आप हेल्दी रहो, आपके माइंड भी अच्छा रहे और आपके लाइफ भी। नेक्स्ट मैं लगाऊंगी फेस पैक और यहाँ पे मैं यूज़ कर रही हूँ ग्रीन क्ले मास्क बिकॉज मेरा स्किन में बहुत ज़्यादा रैशेज, पिंपल्स इन दिनों हो रहा है। और सच बोलूँ तो इन दिनों मैंने Skincare कुछ भी नहीं किया, सही से तो नहाने का भी टाइम नहीं मिलता था। रात में दस बजे ग्यारह बजे मैं नहाती थी, फिर मैं सो जाती थी। तो यहाँ पे मैं मिल्क से अच्छे से अपने फेस को क्लीन कर लूँगी। मैंने यहाँ पे रॉ मिल्क यूज़ किया है। रॉ मिल्क बहुत अच्छे से स्किन को क्लीन करता है, जितना सारा डर्ट्स ऑयल रहता है ना सारे चीज़ को रिमूव कर देता है। एंड उसके बाद मैं फेस पैक लगा लूँगी और इसको मैं तब तक रखूँगी जब तक ड्राई ना हो जाए।
फेस को अच्छे से मैंने क्लीन कर लिया है। अब मैं हेड वॉश करूंगी। आप लोगों को एक टिप्स देना चाहूँगी, मौसम के टाइम पे हफ्ते में तीन दिन अगर शैम्पू कर रहे हो तो एक दिन आप लोग डैंड्रफ शैम्पू ज़रूर यूज़ करना, उससे इचीनेस भी चला जाएगा, डैंड्रफ भी नहीं होगा। अब पूरा बॉडी में अच्छे से शावर जेल को अप्लाई करने के बाद मैं अपना हेयर को रिमूव करूँगी। तो यहाँ पे मैं रेज़र यूज़ कर रही हूँ क्योंकि अभी सच बोलूँ तो मेरे पास उतना वक्त नहीं है कि मैं टाइम निकालूँ एक से डेढ़ घंटा, उसके बाद मैं वैक्सिंग करूँ। और आप लोगों को एक बात बताऊँ, मेरे पास वैक्सीन का जो सारे सामान था वो कुछ नहीं मिल रहा है। शिफ्टिंग में हमेशा बहुत सारा सामान मेरा खो जाता है और इस बार भी वो भी हुआ। सो, अच्छे से मैंने सेविंग कर लिया है। उसके बाद अब मैं बॉडी स्क्रबर यूज़ करूँगी। तो यहाँ पे मैं डव का बॉडी स्क्रबर यूज़ कर रही हूँ। डव का ये पिंक वाला बॉडी स्क्रबर मेरा कल ही रिसीव हुआ नायका से और आज मैं यूज़ कर रही हूँ। मेरा फर्स्ट टाइम यूज़ है और इससे पहले मैंने मैंगो वाला यूज़ किया था, वो अच्छा था। कभी कभार यूज़ कर लेती हूँ जब मेरे पास वक्त नहीं रहता है, अदरवाइज़ तो मैं होम रेमेडी यूज़ करती हूँ। और बॉडी स्क्रबर डव का अच्छा ही होता है, स्किन बहुत ज़्यादा सॉफ्ट हो जाता है। और मैंने सेविंग कर लिया, स्क्रबिंग कर लिया, तो अभी मेरा स्किन बहुत ज़्यादा क्लीन लग रहा है, सॉफ्ट लग रहा है। आज बहुत दिन बाद लॉन्ग टाइम शावर लेके मुझे बहुत अच्छा लग रहा है, बहुत लाइट फील हो रहा है। नहीं तो पाँच मिनट में नहा के मुझे वॉशरूम से बाहर आना पड़ता था, इतना ज़्यादा हेक्टिक शेड्यूल जो था। और अभी मेरा लेग्स लग रहा है ग्रूम और अच्छे लग रहा है लड़कियों वाला, नहीं तो इतना लॉन्ग हेयर था पूरा लड़का वाला फील आ रहा था मुझे। और यहाँ पे मैं अपना लेग को अच्छे से नरिश कर रही हूँ क्योंकि आप जब भी सेविंग और वैक्सिंग करो ना अपने बॉडी पे अच्छे से नरिशमेंट बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। तो आप यहाँ पे बॉडी ऑयल भी यूज़ कर सकते हो या फिर बॉडी लोशन। यहाँ पे मैं एक्वालॉजिका का मॉइस्चराइजर यूज़ कर रही हूँ। यहाँ पे फेस में, बॉडी में, दोनों में ही यूज़ कर सकते हो।
फेस में भी अच्छे से मॉइस्चराइजर लगा लिया। और इन दिनों ना मेरा Skincare वैसा कुछ किया नहीं, ना मैं सो पाई, ना अच्छे से खाना खा पाई, ना अच्छे से workout किया, ना Skincare वैसा कुछ फॉलो किया, बट मैंने हमेशा पानी पिया। अभी बरसात का टाइम है तो हमारे स्किन उतना ज़्यादा डिहाइड्रेट नहीं होता है क्योंकि उतना ज़्यादा स्वेटिंग नहीं होता है। तो दो लीटर भी अगर पानी पियोगे या फिर छः गिलास, तब भी इनफ होता है आपके स्किन को हाइड्रेट रखने के लिए। तो हमेशा पानी पीना, क्योंकि पानी अगर पीते हो ना तो एक दो दिन में नहीं, धीरे धीरे आपकी स्किन का क्वालिटी भी अच्छा होगा, हेल्दी भी रहेगा और स्किन हाइड्रेट रहेगा, तो वो वैसे ही स्किन ग्लो करता है और आपको ज़्यादा कॉस्मेटिक और क्रीम की ज़रूरत भी नहीं पड़ती है। अभी धूप था और अभी बारिश होने लगा, पर बाहर में मौसम तो बहुत अच्छा है। कोलकाता में तो ऐसा ही होता है, कभी बारिश हो रहा है कभी धूप निकल रहा है। अब मैं फेस स्टीमिंग करूंगी। हम सबको ही पता है फेस स्टीम का बेनिफिट कितना है और एक बेसिक केयर है जो हम सबको ही करना चाहिए। यहाँ पे मैंने थोड़ा सा एसेंस ऑयल डाला है टी ट्री का। जब भी मैं स्टीम करूंगी तो बहुत अच्छे से पेनिट्रेट होगा, पोर्स को अनक्लॉग करेगा और डीपली पेनिट्रेट होने से जो एक्ने रैशेज हो रहा है वो नहीं होगा, धीरे-धीरे कम हो जाएगा। तो स्किन में एक हेल्दी ग्लो भी देता है और स्टीम करने से पोर्स बहुत अच्छे से क्लीन भी होता है। जब भी हम लोग कोई भी क्रीम सीरम लगाएंगे पोर्स क्लीन रहेगा तो डीपली पेनिट्रेट होता है। तो आफ्टर स्टीमिंग यहाँ पे मैं सीट मास्क यूज़ कर रही हूँ। आप लोग फेस पैक भी यूज़ कर सकते हो क्योंकि आफ्टर स्टीमिंग पोर्स ओपन रहता है तो कुछ भी जब हम लोग यूज़ करते हैं बहुत अच्छे से स्किन में डीपली पेनिट्रेट होता है। तो मुझे यहाँ पे सीट मास्क यूज़ करना था ताकि स्किन मेरा थोड़ा सा हाइड्रेट हो जाए अच्छे से। शीट मास्क हमेशा फ्रिज में रखने के बाद यूज़ करना, आपको बहुत अच्छा रिलैक्स फील होगा। और यहाँ पे मैं पंद्रह से बीस मिनट तक रखूँगी, तब तक क्यों ना नेल पॉलिश लगाया जाए। वैसे तो मैं नेल पॉलिश नहीं लगाती हूँ पर कभी-कभी तो शौक होता है। और अभी टाइसन ने लंच कर लिया, डिनर पे टाइम है, तब तक के लिए थोड़ा देर के लिए नेल पॉलिश लगा लेती हूँ, उसके बाद मैं रिमूव कर लूँगी।
लाइफ में बिजी तो हम सब कोई है, पर छोटी-छोटी जो खुशियाँ होता है ना उसको कभी भी नेग्लेक्ट मत करना, हमेशा मेमोरी कलेक्ट करते रहना। और जब तक ज़िंदगी है ना गाइस, तब तक टेंशन होगा, डिप्रेशन, बहुत रोना धोना सब कुछ होगा, पर अपना खुशियों को भी कलेक्ट करना, मेमोरी कलेक्ट करना, ये भी तो लाइफ का एक पार्टी है ना, तो हर पल को एंजॉय करना चाहिए। और अभी मेरा पंद्रह मिनट से भी ज़्यादा हो चुका है, तो अभी मैंने अपना सीट मास्क को निकाल दिया। उसके बाद जो एक्स्ट्रा जो सीरम रहता है उसको अच्छे से स्किन में हल्के हाथ से मसाज करना चाहिए ताकि अच्छे से पेनिट्रेट हो जाए। सीट मास्क फेस से रिमूव करने के बाद मैं कभी भी फेंकती नहीं हूँ, थोड़ा बहुत सीरम रहता है तो मैं उसके हाथों पे और पाँव पे अच्छे से मैं लगा लेती हूँ। गाइस आज का self care डे में मैं छोटी-छोटी चीज़ें करके खुद को मोटिवेट किया, मेरा मूड भी काफ़ी अच्छा हो गया और भुट्टा देख के मेरा मूड और भी अच्छा हो गया। बारिश और भुट्टा दोनों प्यार है, बहुत अच्छा लगता है मुझे। और अभी मैं एडिटिंग करने बैठ रही हूँ ताकि मैं जल्दी से जल्दी एडिटिंग कर पाऊँ और वीडियो अपलोड कर पाऊँ। और आज का सिंपल सा self care डे आप लोगों को कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर फीडबैक SHARE करना। आई होप आप लोगों को भी अच्छा लगा होगा। और वीडियो को ख़त्म करने से पहले बहुत सारा प्यार आप लोग जो मुझे देते हो, फिर मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना। बाय।